दोस्तों, आज आपको एक ऐसी प्रोसेस के बारे में बताने वाले हैं, जो आपका पूरा जीवन ही बदल कर रख देगा. इस तकनीक के जरीए, आप अपने जीवन में दौलत, शोहरत, सेहत, सुख, सम्रिध्धि और धेरों खुशियाओं भी पा सकते हैं. और सबसे अच्छी बात ये है, कि इस तकनीक को आपको सिर्फ 5 मिनट ही देने हैं, और वो भी रात को सोने से पहले जब आपका दिमाग और शरीर पूरी तरह से ठके हुए होते हैं, जब आप सोने की पूरी तयारी करके सोने लगते हैं, बस उसी वक्त के सिर्फ 5 मिनट आपक ही बदल कर रह जाएगी, और दोस्तों, वो कौन सी तकनीक है, जिससे आपके जीवन की दशा ही बदल जाएगी, और किस तरह आपको यह करनी है, वो सभी बातों को समझ लेना, और एक भी बात को मिस मत करना नहीं, तो इस से आपको ये टेकनीक समझ में नहीं आएगी, तो आसान शब्दों में कहूं, तो भगवान ने हर इनसान को एक ऐसी शक्ति दी हुई है, जिससे वो कुछ भी पा सकता है, जी हाँ दोस्तों, कुछ भी पा सकता है, और वो है दिमाग, इनसान का दिमाग ही वो है, जो आपकी हर ख्वाइश को मिनटों में पूरी कर सकता है, औ यानिक है कांशियस माइण्द यानिके चेतनमं और दूसरा भाग है सबंकान्शियस माइण्द यानिके अबचेतनमं और आप यह जान लो कि आपका कांशियस माइण्द यानिके चेतनमं ही LOGIC करता है, sBMH इच्छा आपकी सभी PLAN या जो कुछ भी आप अपनी जिंदगी मे करते हो वो सिर्फ conscious mind यानि के चेतन मन ही करता है आपके हर action आपके हर काम को चेतन मन ही काबू में रखता है और यह सिर्फ आपके दिमाग का 5% ही हिस्सा होता है और दूसरी तरफ आपके emotion भावनाएं यादें और feelings ये सब अब चेतन मन कंट्रोल करता है यानि कि यह सब सब conscious mind के हाथ में होता है और यह सब ही चीजों को अपने आप ही autopilot पर कंट्रोल करता रहता है जैसे ही आपकी आँखों की तरफ या आपकी तरफ कोई भी चीज भेंगता है तो आप अपने आप ही एक दम से ही बचने की कोशिश करते हो या कोई डरावनी या दुख भरी मूवी देखकर आप रोने लगते हो या डर जाते हो ये सब सब conscious mind करता है और ये सब कुछ अपने आप ही autopilot पर ये करता रहता है पल के जपकाना, सांस लेना, दिल की धड़़चकन ये सब कुछ आपका सब conscious mind ही कंट्रोल करता है और ये आपके दिमाग का 95% हिस्सा है जो दिमाग का सबसे ज्यादा शक्तिशाली हिस्सा होता है conscious mind से तो ये करोड डोगुना ज्यादा powerful आपका सब conscious mind माना जाता है अगर आसान भाशा में समझाओ तो आपका सब conscious mind उस multiple cinema घर की तरह है जहां एक ही साथ एक ही समय पर बहुत सारी movies चल रही है और वो भी बिलकुल ना stop बिना रुके बिना थमे जबकि conscious mind वन समय पर एक ही चीज़ पर focus कर सकता है सब conscious mind इतना ज्यादा शक्तिशाली है कि वो इनसान में मौझूद 50 ट्रिलियन से भी ज्यादा sales को बिना रुके control करता रहता है आप जब सो जाते हो तो ये कभी भी नहीं सोता है ये हमेशा आपके लिए काम करता रहता है और जब तक आप जिन्दा रहोगे ये सब conscious mind आपका 24 घंटे काम करता रहेगा बलकि सब conscious mind कुछ power तो ऐसी है जो बता दी है कि यह बिलकुल अद्भुत है ये कुछ भी कर सकता है, कुछ भी पा सकता है दुनिया भर में scientist ने भी experiment करके ये prove कर दिया है कि आपका सब conscious mind इस दुनिया में सबसे ज्यादा शक्तिशाली है scientist ने काफी लोगों पर इसके experiment भी किये है उन्होंने ये experiment किये है कि लोगों को दवाई के नाम पर सिर्फ खाली capsule ही दिये और सभी लोगों को डॉक्टर द्वारा ये विश्वास दिलाया गया कि जो दवा उन्हें दी जा रही है उन्हें बहुत जल्दी ठीक कर देगी और आप जानकर हैरान होंगे कि वो सभी लोग बिना किसी दवाई के ही ठीक भी हो गए दवाईयों के नाम पर जो खाली capsule उन्हें दिये जा रहे थे उन्हें से उनकी सब बीमारी ठीक हो गई क्योंकि उनके सब कांशियस माइंड को डॉक्टर के द्वारा यह यकीन दिलाया जा चुका था कि ये दवाई उनकी बीमारी के लिए ही बनाई गई है उन्हें नहीं बताया गया कि वो खाली है उन्हें बस इतना ही विश्वास और यकीन दिला दिया कि इस दवाई से वो बहुत जल्दी ठीक हो जाएंगे यानि कि अगर सब कांशियस माइंड को विश्वास दिला दिया जाए तो ये आपके शरीर में मौजूद सेल्स को ऐसे सिगनल भेजता है जिससे सेल्फ हीलिंग से ही इंसान ठीक भी हो जाता है और हर इंसान के पास भगवान की दी हुई यह अदभुत ताकत मौजूद है लेकिन सब कांशियस माइंड सही गलत, सच, जूट, क्या असली है और क्या नकली है इसमें फर्क नहीं कर सकता है यह बस हर चीज को अपने अंदर स्टोर कर लेता है अपनी प्रोग्रामिंग में लेकिन फिर भी यह अदभुत है, पावरफुल है और कांशियस माइंड से करोड़ो गुना ज्यादा शक्तिशाली है अब अगर कांशियस माइंड आपका कोई सपना देखता है कोई इच्छा रखता है या कुछ भी पाना चाहता है तो उसके लिए आपके सब कांशियस माइंड का साथ होना बहुत ही ज्यादा जरूरी है लेकिन इस दुनिया में हर इंसान के साथ समस्या ये है कि उनके सब कांशियस माइंड में ज्यादा तर बातें नेगेटिव ही भरी होती है बचपन से ही परिवार, समाज, दोस्तों और रिष्टेदारों से उनके सब कांशियस माइंड नेगेटिव खयाल और विचार ठूस कर भर दिये जाते हैं जैसे कि तुम कुछ नहीं कर पाओगे, तुम्हें नौकरी नहीं मिल सकती है, तुम पैसे नहीं कमा सकते हो, तुम बहुत कमजोर हो, तुम सुन्दर नहीं हो, तुम्हारी किस्मत ही खराब है, या फिर तुम्हारी आउकात ही नहीं है। सपने देखने की इस तरह की बहुत सी ऐसी बातें हैं जो आपके सब conscious mind में बचपन से ही भर दी जाती है और आपका सब conscious mind बिना कोई फर्क किये इन्हें अपने प्रोग्राम में स्टोर कर लेता है और सब conscious mind में भरी हुई इन्ही बातों के कारण यह आपके conscious mind का साथ नहीं देता है क्योंकि जो बातें आपके सब conscious mind में लोगों में भरी हुई है इसके हिसाब से तो आप बहुत कमजोर हो आपके बसकी कुछ नहीं है आपकी आउकात ही नहीं है कुछ करने की क्योंकि इस दुनिया में परिवार, समाज, रिष्टेदार इतनी ज्यादा नेगिटिव बातें आपके दिमाग में भर देते हैं कि यह सब conscious mind आपके conscious mind का फिर साथ ही नहीं देता है और अगर सब conscious mind साथ नहीं देगा तो आपकी सफलता के लिए chance सिर्फ 5% ही रह जाते हैं इसलिए अधिकतर लोग सोचते ही रह जाते हैं और अपनी जिंदगी में कुछ भी नहीं कर पाते हैं इससे आप बिलकुल अच्छी तरह से समझ लो कि आपका conscious mind race के घोड़े जैसा है जो अपने मालिक की मर्जी या साथ के बिना कहीं नहीं जा सकता है मालिक चाहे तो घोड़ना रोक सकता है उसे तेजी से दोड़ा सकता है उसे कोई भी direction दे सकता है कहीं पर भी mode कर ले जा सकता है और सब conscious mind आपका वही मालिक है जो हर चीज को कंट्रोल करता है आपके शरीर में मौजूद 50 trillion sales को भी यह अपने आप ही कंट्रोल कर रहा है अगर आप अपनी इच्छा पूरी होने के chance 100% करना चाहते हो तो इस subconscious mind का साथ होना बेहत ज्यादा जरूरी है बिना इसके कोई भी इच्छा आपकी पूरी हो ही नहीं सकती है और इस subconscious mind को अपने साथ करने के लिए आपको समाज की परिवार की और रिष्टेदारों की उन सभी negative बातों को भूलना होगा क्यूंकि आप कमजोर नहीं हो आपको लोगों द्वारा ही बदकिस्मत बनाया गया है इसी लिए अपने subconscious mind की programming को बदलना बेहत ज्यादा जरूरी है तब ही यह आपका साथ देगा जब आपका subconscious mind, conscious mind के साथ होगा तो आपकी success, wish या कुछ भी पाने की इच्छा पूरी होने के chance 100% हो जाएंगे लेकिन subconscious mind की programming बदले तो बदले कैसे क्योंकि समाज ने तो इतना कचरा दिमाग में भर दिया है कि आप अपनी जिंदगी में कुछ नहीं कर पा रहे हो लेकिन अब दोस्तों आपको बिलकुल डरने की, कमजोर होने की जरूरत नहीं है क्योंकि मैं आपको इस बारे में भी बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपनी प्रोग्राइमिंग ही बदल कर रख सकते हैं तो दोस्तों आप ये बात जान लो कि रात को ठीक सोने से पहले आपके कांशेस माइंड और सब कांशेस माइंड का कनेक्शन खत्म हो जाता है और जिस समय आपकी आँखें लगने वाली होती है नींद आने वाली होती है यही वो अवस्था है जिसमें आप अपने सब कांशेस माइंड में कुछ भी डाल सकते हो आधे जगह और आधे सोय यही वो अवस्था है जो आपका जीवन ही बदल कर रख देगी जिस समय आप कुछ भी अपने सब कांशियस माइंड में डाल दोगे वही इसमें लॉक हो जाएगा और सब कांशियस माइंड उन्ही विचारों के साथ रात भर रहता है जो आप ठीक सोने से पहले उसमें डाल देते हो और हर रोज ऐसा करने से आपके सब कांशियस माइंड की प्रोग्रामिंग नेगेटिव से पॉजिटिव में बदलने लगती है और फिर यह आपके कांशियस माइंड का साथ देने लगता है और जब भी सब कांशियस माइंड आपका साथ देगा तो conscious mind की ताकत 5% से बढ़कर सीधे 100% हो जाएगी और लगातार रोज प्रैक्टिस से अभ्यास से आपके आस पास की दुनिया लोग और हर चीज ही बदलनी शुरू हो जाती है अब दोस्तों, हर इनसान की ये आदत होती है कि वो रात को सोने से पहले अपनी जिन्दगी के दुखों को याद करता है अपनी कमजोरियों को महसूस करता है या पूरे दिन में उसके साथ क्या गलत हुआ है या क्या उसकी जिन्दगी में गलत हो रहा है बस इसी तरह की सब नेगेटिव बातों को याद करके आप सो जाते हैं और इसी कारण यही सब नेगेटिव बातें जाने अंजाने आपके सब कांशियस माइंड में सोते टाइम लॉक हो जाती है और फिर पूरी रात ये सब conscious mind इनी सभी बातों को इनी नेगेटिव खयाल और सोच को आपके conscious mind में लगातार भीजता रहता है जिससे आप सुबह उठते ही दुख और चिंता में ही उठते हो, पूरा दिन ही चिंता करते हुए ही रह जाते हो और कुछ भी नहीं कर पाते हो, क्यूंकि रात को तो आपने negative programming अपने subconscious mind की कर ली है जाने अंजाने ही सही, पर इसी तरह इनसान अपनी जिंदगी रोज बिगदाता ही रहता है लेकिन आप याद रखना ये आपका magic time है, जब आप अपने subconscious mind की programming को बदल कर अपना पूरा जीवन ही पलट कर रख सकते हैं इस तकनीक की 100% सफलता इस बात पर निर्भर करती है कि कितना ज्यादा लगातार रोज आप इस तकनीक को practice करते हैं पूरी तरह से इस तकनीक की काम्या भी सिर्फ आपके रोज practice के routine से ही बनती है क्योंकि बच्पन से चली आ रही समाज और लोगो द्वारा की हुई negative programming को आप एक रात में ही नहीं बदल सकते हो इसे बदलने के लिए आपको कुछ समय और कुछ दिन तो इसे देने ही होंगे लेकिन अगर आप इन सब बातों को समझ गए और आपने इसे अभ्यास करना शुरू कर दिया तो यकीन मानिये आपके लिए इस दुनिया में कुछ भी मुश्किल नहीं होगा जो आप चाहोगे वही आपको मिल जाएगा अपने सब कॉंशिस माइंड की प्रोग्रामिंग को बदलने के लिए आप दो तरीके अपना सकते हो इस मैजिक टाइम को अपने लिए खास बनाने के लिए इसका भरपूर फायदा उठाने के लिए आप जो भी अपनी जिंदगी में पाना चाहते हो कुछ भी करना चाहते हो उन सभी पॉजिटिव बातों को बोल कर रिकॉर्ड कर लो और रोज रात को सोने से पहले उस रिकॉर्डिंग को सुना करो तो आपकी सब कांशिस माइंड की प्रोग्रामिंग आपके हिसाब से ही बिलकुल पॉजिटिव और सबसे ज्यादा शक्तिशाली होने लगेगी और आपको वो सब कुछ मिलने लगेगा जो आप पाना चाहते हो इन वीडियोस को सोते समय लगातार सुनते हुए सो जाने से यही बातें आपके दिमाग में लोड हो जाएंगी और दूसरा तरीका है कि रात को ठीक सोने से पहले पूरे यकीन के साथ आप वैसा ही सोचिए जैसा आप पाना चाहते हो बिल्कुल पॉजिटिव तरीके से वही सोचना है जो आप चाहते हो कि आपके साथ होना चाहिए जैसे कि अब मैं अमीर हो जाऊंगा मैं अब सब कुछ लूँगा मुझे कोई परिशान नहीं कर सकता है इस तरह कि कोई भी बात जो आप पाना चाहते हो या जो भी आपकी इच्छा है वही पूरे यकीन और विश्वास के साथ सोचते हुए उसी इच्छा को क्लियर पिक्चर बनाते हुए अपने दिमाग में उसको फील और महसूस करते हुए आप सो जाए जैसे कि आप काम्याब हो चुके हो अपनी खुशी को काम्याबी को महसूस करो सभी पॉजिटिव बातों को सोच कर महसूस करो जैसे आपने वो सब कुछ पा लिया है जिसकी आपको इच्छा है और अगर रोज आपने ये प्रैक्टिस कर लिया तो धीरे धीरे आपका सब कांशियस माइंड आपकी बातों पर यकीन करना शुरू कर देगा आपके सब कांशियस माइंड की प्रोग्रामिंग ही बदल जाएगी और यहीं से आपकी दुनिया और जिन्दगी भी बदलनी शुरू हो जाएगी क्यूंकि तब आपके कांशियस माइंड के साथ सब conscious mind की powerful शक्ती भी होगी अगर सोचने में महसूस करने में परिशानी हो तो इस वीडियो को दोबारा रोज सोने से पहले फिर से देख लेना फिर आपको कोई भी परिशानी नहीं होगी तो इस तक्नीक को बिना आज का दिन गमवाए आज से ही इस पर practice करना शुरू कर दो और आज से ही अपनी इच्छाओं को आकरशित करने के लिए बिल्कुल शुरू हो जाओ इस तक्नीक में इतनी ताकत है कि यह आपका जीवन ही पलट कर रख देगी तो दोस्तों आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा कॉमेंट करके जरूर बताना अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना तो दोस्तों मिलते हैं ऐसे किसी नए वीडियो के साथ जैश्री राम